हेई गाइस क्यास है आप सब सब एक बहुत एक खुक वीडियो आप लोगों के लिए लेकिया हूं हमारे वेबसाइट पे एक नया लाइटर अपडेट हुआ है एक नया रेप्लिका लाइटर है इस काल पाइफन हमारे उसे पहले पाइफन 357 था जो कि थोड़ा बड़ा साइ इसका है इन फेक काफे बड़ा साइज है राण ये जो है से रिफ्र हैटर है वृट उसवेर Ist कवेरी ak defines a इस We घू पी ऐटस तो है नेहीं ऊटाफ नाइस लाइटर वरी क्यूट लाइटर इट कमस विद दिस प्यारा सा एक लेटर पाउच और होस्टर इसे कहिंए विज़ाइन के आप इसे पने बगल आपने बेल्ट में लगा सकते हैं वेर नइस बड मैं आपको रिकमेंड नहीं करोंगा इसको बैल्ट में लाके घूमने क है गाइस वोट इस आप कैसे हैं आप सब आज मैं आपके लिए लेगा एक बहुती न्यू बहुती क्लासी बहुती अच्छा गन और इस गन का नाम है पाइथन लाइटर यस गाइस हमारे वेबसेट पर पहले पाइथन 357 लाइटर था है और वो उसका ये जो है इसका यून रौण अराउड 136 लाइट अफिवे इस लाइट आप इस एटीं सेंटीमिटर यहां से यहां तक जा लेंट आइस एटीं सेंटीमिटर है यह यहीं है यह बहुती ही नहिंट इस चूटा टाहिं पाइट पाइट इस गोट इकते हैं चोटा भी इपते बहुट उत्रा भी जोटा नहीं एंट लात मिश्जा स्ञास के लिए बहुत अच्छा बात करता है इसके material या build quality के उपर तो ये zinc metal का बना हुआ है बहुत दी हलका है I don't think zinc alloy का होगा zinc भी नहीं होगा zinc alloy का है तो it's not that solid ये बहुत दादा steel के तरह solid नहीं है बट ये ठीक ठाक है अच्छा है we can't expect much from you know such a low price और हलके quality के गन का तो गाइस अगर आपको से buy करना है तो आप हमारे website पर जाइए और इस airsoftgun india.com आप हमारे facebook page पर भी हमें लाइक कर सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब को दवा कर रखे ताकि आपको अप्डेट्स मिलते रहे so thank you so much guys have fun